हेलो दोस्तों, मेरा चैनल क्लासरूम DaDa. दोस्तों आज जो टॉपिक में बात करने वाला हूँ एक इंसान के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंस है, जिसका नाम है वाटर ट्रीटमेंट प्लांट। कारण वाटर ऐसा है, जल ऐसा है जो शरीर को सुस्थ सबल रखता है। वाटर में प्रॉब्लम है, पानी में प्रॉब्लम है, हजारों टाइप्स ऑफ बीमारी आज हिंदुस्तान में देखते हैं। इसी एक प्लांट में हूँ जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है, जो मैं स्टेप बाय स्टेप उसका जो प्रोसेस होता है वो पूरा डिटेल्स जानकारी देने का कोशिश करूँगा। सबसे पहले बता दो, जो वाटर है हम जो पीते हैं Drinking वाटर, उसका जो पीएच वैल्यू होता है, पोटेंशियल जो हाइड्रोजन है, जो 6.5 से लेके 8.5 के बीच में होता है, और जो पीने लायक जो पानी है वो अप्रॉक्स 7 माना जाता है। आपका पानी का पीएच वैल्यू 7 है, ना हार्ड होता है ना सॉफ्ट होता है, सबका मिला जुला होता है। इसलिए मैं ये ट्रीटमेंट प्लांट में आया हूँ, इसका स्टेप बाय स्टेप एक एक स्टेप जो 8 पॉइंट पे एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट काम करता है, 8 प्रोसेस होता है उसमें स्टेप बाय स्टेप मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ, जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जिसको WTP कहलाता है, वो ट्रीटमेंट प्लांट कैसे काम करता है, क्या स्टेप होता है, कहाँ है, इसको पूरा डिटेल्स में जानकारी दे रहा हूँ। पहले मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ, इसके बाद मैं आगे स्टीयरिंग, फिर एरिसन, फिर सेडिमेंटल क्लीनिंग व केमिकल रिएक्शन, फ्लैश मिक्सचर, फिर रिजर्वर, यहाँ तक प्रोसेस मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों लास्ट तक जरूर देखें, अच्छा लगे जरूर कमेंट करें, लाइक करें दोस्तों से, तो मुझे अच्छा लगेगा। ऐसा मैं टेक्निकल रिलेटेड कुछ ना कुछ वीडियो रेगुलर ले आने का कोशिश करता हूँ आप लोग के लिए। तो आज का टॉपिक है WTP water treatment plant. अभी यहाँ मैं खड़ा दिखा रहा हूँ, ये है इसका वेस्ट मटेरियल का रिजर्वर है। मैं सबसे पहले शुरू करूँगा जहाँ नहर व डैम से पानी आता है, उस प्रोसेस से मेरा प्रोसेस शुरू होगा। अभी तो मैं प्लांट दिखा रहा हूँ, ऊपर से नीचे तक बहुत कुछ है प्लांट के अंदर। एक वाटर टैंक 1 लाख लीटर पर डे जो फिल्टर करने वाला प्लांट है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो मैं दिखा रहा हूँ ये है रिजर्वर, जो 10,000 लाख लीटर पानी रिजर्व करने के लिए कैपेसिटी है, उसके ऊपर मैं खड़ा होकर आपको ये वीडियो बना रहा हूँ। ये रिजर्वर है, 10 लाख लीटर पानी इसमें रिजर्व हो जाता है फिल्टर होने के बाद। ठीक है दोस्तों, देखते रहिए, मैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहला जो प्रोसेस, डैम बा कोई नदी बा कोई रेन वाटर सबसे पहले जहां आके पहुंचता है वो सबसे पहले मैं शुरू करूंगा। ये जो आपको सामने दिख रहा है ये कोई मंदिर नहीं है, ये है वाल्व जिसमें गेट खोलने से बाद ये जो नीचे पाइप दिख रहा है यहाँ से पानी हमारा चैनल के थ्रू जो दो फीट बाई तीन फीट गहरा एक चैनल है जिसके थ्रू पानी हमारा प्रोसेसिंग के अंदर आना शुरू होता है, जिसका यहाँ हमारा स्टीयरिंग सिस्टम है, जो कोई भी बड़ा साइज का कचरा व सब्सटेंस आ जाता है तो ये एंड पोर्शन में आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, उस एंड पोर्शन पे आके अटक जाता है। ये ओपन है कारण हमको पानी के अंदर ऑक्सीजन का मात्रा ज़्यादा से ज़्यादा जरूरत है, जो नॉर्मल कंडीशन में नहीं होता है उसको चैनल के थ्रू हम प्रोवाइड करते हैं। ओपन चैनल है, आपके सामने देख रहे हैं ओपन चैनल। ये जो एंड वाला पोर्शन है वहाँ हमारा स्टेयरिंग लगा हुआ है, जो बड़े वाला जितना भी सब्सटेंस है, चाहे लिविंग और नॉन लिविंग कोई भी हो, उसको फिल्टर करने का काम किया जाता है। ये ढका हुआ पोर्शन नॉर्मल कंडीशन में ढका रहता है, जो ओपन एयर का जो भी डस्ट है, कचरा है, वो डायरेक्ट पानी के अंदर मिक्स ना हो जाए, इसमें एक चादर के थ्रू ये ढका हुआ होता है। मैं उसको भी दिखाने को इसी प्रोसेस रहता है। मैं वीडियो बनाने के लिए उसको मैंने ओपन जरूर कर दिया था, लेकिन अभी आपको दिखा रहा हूँ वो प्रोसेस, ये स्टेयरिंग प्रोसेस। इसमें जो पानी का जो नॉर्मल कचरा है, जो भी है, जो फ्लोटिंग वाला कचरा है, जो फ्लो होता है पानी के ऊपर में तैरते हुए जाता है, उसको फिल्टर करने के काम करता है। ये आगे वाला जो एंड पोर्शन आपके सामने दिख रहा है चैनल का, उस एंड पे वो लगा होता है। बड़े आकार का जितना भी सब्सटेंस है वो निकल देता है इसके अंदर। ठीक है दोस्तों, ये होता है हमारा एरेशन पोर्शन। यहाँ ऑक्सीजन का परसेंटेज बढ़ाया जाता है। ये जो टैंक के अंदर दिख रहा है इसमें स्टीयरिंग चल रहा है, मिक्सिंग चल रहा है। मिक्सिंग करके पानी के अंदर ऑक्सीजन का परसेंटेज बढ़ाया जाता है। यही काम है इरेशन प्रोसेस। सेकेंड स्टेज हमारा इरेशन प्रोसेस, ये आपको दिखा रहा हूं इरेशन प्रोसेस, जिसमें ऑक्सीजन का परसेंटेज, ऑक्सीजन बहुत ज्यादा जरूरत होता है वाटर के लिए, स्वास्थ्य के लिए, सुस्थ के लिए। तो सबसे पहले ये प्रोसेस। इसके बाद हमारा होता है सेडिमेंटल प्रोसेस। सेडिमेंटल प्रोसेस में एक्चुअल क्या किया जाता है, उसका अंदर से जो स्टेयरिंग में जो डस्ट निकल गया और जो बच जाता है, जैसा सॉइल है, कीचड़ है, उसको फिल्टर करने का काम किया जाता है सेडिमेंटल। ये जो आपके सामने दिख रहा है इसका नाम है लाइम, एलम व फिटकरी, पॉलीमर। यह तीन प्रोसेस में ये मिक्सिंग चल रहा है। अभी वाटर में मिक्स नहीं हो रहा है। अभी हमें क्या कर रहा हूं, जो लाइम है, वो लाइम को मिक्सिंग करके पानी में मिक्स के लाइक तैयार किया जा रहा है। ये हमारा एलम व फटकरी है, ये फटकरी का टैंक है। उसके बाद है पॉलीमर का टैंक। ये तीनों जो केमिकल एक्चुअल जो वाटर है उसके अंदर जो सॉइल करके जो सब्सटेंस होता है उसको क्लीनिंग करने का पर्पस में किया जाता है। एक्चुअली यहाँ केमिकल रिएक्शन किया जाएगा, यहाँ से तैयार किया जाएगा तीनों केमिकल को, एलम, लाइम, पॉलीमर। उसके बाद आके उसको स्टेप बाय स्टेप हम वाटर के एज पर परसेंटेज, ऐसे नहीं है पूरा के पूरा मिक्स हो जाता है, इतना हजार लीटर में इतना लाइम चाहिए, इतना हजार लीटर में इतना एलम चाहिए, इतना हजार लीटर में इतना पॉलीमर चाहिए, तभी जो पीएच है हमारे पास, जो पीएच है जो 6.5 से लेके 8। हमारा जो प्रोसेस अभी चल रहा है उसका नाम है सेडिमेंटेशन प्रोसेस, जो कचरा निकलने का काम करता है। जो घुला हुआ पानी के अंदर जो सब्सटेंस है उसको निकलने के काम है सेडिमेंटेशन प्रोसेस, जो विथ केमिकल, केमिकल के through three types of chemical हम यूज करते हैं, एक चूना, एक फटकरी और एक है पॉलीमर। ये जो हमारा प्रोसेस चल रहा है, ये यहाँ आपको देखेगा, ये जो है जो हमारा लाइम है, फटकरी का पानी परसेंट के हिसाब से इस टैंक के अंदर मिक्स किया जा रहा है। परसेंट ऑफ लाइम बच फटकरी यहाँ मिक्स किया जा रहा है। इसके बाद वाला जो स्टेप है वो स्टेप का नाम है वो भी सेडिमेंटेशन प्रोसेस, जिसमें चूना परसेंटेज इसके थ्रू मिलाया और मिक्स किया जा रहा है। ये जो आपके सामने दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ भी चूना है, आपको आपको सामने दिखेगा चूना। ये देखिए इसके अंदर से चूना स्टेयरिंग हो रहा है, घूम रहा है, घूमते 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 पूरा पानी के अंदर मिक्स किया जा रहा है। परसेंटेज के पूरा नहीं है, परसेंटेज के हिसाब से उसको मिक्स करना जरूरी है, तभी उसके अंदर जो भी घुला हुआ पानी के अंदर डस्ट है, सॉइल है, कीचड़ है, वो धीरे धीरे नीचे बैठ जाएगा। ये स्टीयरिंग प्रोसेस चल रहा है, देखिए तो पूरा मिक्सिंग चल रहा है। मिक्सिंग के कारण जैसा ही उसको रोक दिया जाएगा, धीरे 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 पानी के नीचे ग्रेविटी के कारण जो सॉइल है वो नीचे बैठ जाएगा। वही प्रोसेस मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये हमारा चौथा प्रोसेस है जिसमें मिक्सिंग हो रहा है केमिकल, इस थ्रू के पानी फिर बाहर आएगा। इस पाइप जो दिख रहा है, इस पाइप के थ्रू धीरे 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 ये आपका आउटपुट है इस पानी का। यहाँ है पॉलीमर फिट करा हुआ है, जो पॉलीमर ये जो पानी है ये धीरे धीरे जो ग्रेविटी कारण जो कीचड़ है वो धीरे धीरे नीचे बैठ जाएगा और जो सॉलिड हल्का फिल्टर करा बिना डस्ट बिना जर्म वाला पानी है, धीरे धीरे ओवरफ्लो होते हुए ऊपर साइड से पानी आते जाएगा, नीचे साइड से कीचड़ जमा होते चला जाएगा। धीरे धीरे इस प्रोसेस से ये आपका आउटलेट ड्रेन है, इस आउटलेट ड्रेन के थ्रू वो कॉर्नर पे चले जाता है और हमारा नीचे चले जाता है टैंक के थ्रू। ठीक है, जितना भारी सामान है, सब्सटेंस है, वो नीचे बैठ जाता है, उसके लिए हमने केमिकल यूज कर दिया। और जो हल्का वाला पानी है, फिल्टर करा क्लिनिक वाला पानी है, वो इस प्रोसेस से धीरे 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 अंदर तरफ चले जाता है। ये फ्लक्स मिक्सचर, इसका नाम है फ्लक्स मिक्सचर व फिल्टर किया जाता है। इसके बाद जितना डस्ट है जो पानी में हमने घोलने के बाद निकाल दिया, वो यहाँ आके जमा हो जाता है। मतलब उसके मतलब सॉइल बोलिए बा कीचड़ बोलिए बा पानी के अंदर और भी जो भी कुछ डस्ट है, उस यहाँ आके गेट के थ्रू पानी से अलग होने के बाद यहाँ आके जमा हो जाता है। ये हमारा वेस्ट चेम्बर है। जितना भी वेस्ट मटेरियल है वाटर के अंदर होता है, जो हमको नॉर्मल कंडीशन में देखने नहीं मिलता है, उस वेस्ट को यहाँ निकाला दिया, निकाल दिया जाता है। उसके बाद जो पानी बचता है, जो वाटर बचता है, क्लियर क्लियर वाटर है, जिसके अंदर कोई जर्म नहीं होता है, कुछ नहीं होता है, उसको आगे वाला प्रोसेस के लिए भेज दिया जाता है। जो प्रोसेस मैं दिखा रहा हूँ, ये हमारा कीचड़ निकल गया। एक बार पानी के अंदर क्या बचेगा, हाई बैक्टीरिया बचेगा, नहीं तो क्लीन फिल्टर। और बैक्टीरिया निकालने के लिए जो प्रोसेस होता है वो अभी आरओ भी यूज किया जाता है और भी फिल्टर यूज किया जाता है। मैं उस प्रोसेस का आगे का स्टेप मैं बताऊँ। यहाँ से सिर्फ क्लीनिंग हो रहा है, जर्म को निकाला नहीं जा रहा है। ठीक है, यहाँ से पानी के अंदर जितना भी सब्सटेंस है उस सब्सटेंस को बाहर निकलने का काम किया जा रहा है। वो चीज़ मैं बार बार दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, ये जर्म निकलने का प्रोसेस चल रहा है। दोस्तों यहाँ से पानी अप्रॉक्स फिल्टर हो गया, जो भी नॉन लिविंग सब्सटेंस था उसको निकल दिया गया है। ये जो नीचे आपके सामने देख रहा है, यहाँ से जो कीचड़ है, ऊपर का पानी का जो कीचड़ है, इसके ऊपर पॉलीमर लगा हुआ है। धीरे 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 पाइप के थ्रू ये जो चार अलग अलग चेम्बर बना हुआ है, इसके थ्रू बाहर चला जाता है। इसके आगे का स्टेप जो है वो है clean water. Clean water germ हो सकता है, लेकिन क्लीनिंग जो नॉर्मली हमको नहीं आंखों में, खाली आंखों में जो कचरा नहीं दिखता है पानी के अंदर, उसको निकालने का काम हमारा कंप्लीट हो गया, जिसमें अलग अलग stirring process, aeration process, sedimentation process, ये सभी। ये जो पाइपलाइन आपके सामने दोस्तों दिख रहा है, यहाँ से ऊपर से धीरे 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 हमारा एकदम क्लीन करा फिल्टर हुआ पानी आ रहा है। ठीक है, इस पानी को नीचे अंडरग्राउंड में स्टोरेज किया जाता है, ये गेट बल्ब के थ्रू स्टोरेज हो रहा है। इसके बाद वाला प्रोसेस आपको जहां पहुंचाना है, जिस फील्ड में डोमेस्टिक पर्पस में यूज करना है, हॉस्पिटल, कॉलोनी, विलेज, सिटी, जहां भी पहुंचना, यहाँ पंपिंग स्टेशन बना हुआ है। यह है हमारा पंपिंग स्टेशन। ये 50 एचपी का मोटर लगा हुआ है चार।
जो यहाँ से लेके कम से कम 10 किलोमीटर दूर तक पानी पहुंचा जाता है एक कॉलोनी के अंदर। ये पूरा प्रोसेस था। इसके आगे का प्रोसेस कॉलोनी के अंदर होता है आरओ सिस्टम, जिसमें और एक बार फिल्टर कराया जाता है ड्रिंक वाटर के लिए। अभी तो हमने नहाने के लिए प्रोसेस पूरा तैयार कर लिया, डैम का पानी जो था उसका हमने क्लीन कर दिया। उसके बाद पीने के पानी बनाने के लिए आरओ अप्रोक्स आरओ यूज करना होता है और क्लीनिंग करने का जरूरत रहता है। तो इस पाइपलाइन के थ्रू 8 से 10 किलोमीटर डिस्टेंस पहुंचाया जाता है, जिस डिस्टेंस के बाद उसको डोमेस्टिक पर्पस के लिए व घरेलू पर्पस के लिए यूज किया जाता है, जो नीट एंड क्लीन आप उसको यूज कर। ये एक फ्लो चार्ट है, जिस फ्लो चार्ट के थ्रू मैं आपको बताने की कोशिश किया। उसका जो 6-7 स्टेप होता है उस स्टेप यहाँ लिखा हुआ है, इसके थ्रू मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और भी बहुत कुछ जानकारी है जो मुझे टाइम के अकॉर्डिंग ख़त्म करना होता है। और भी कुछ जानकारी चाहिए व इस में कुछ और भी जानकारी चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।